Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं पित्त रस यानी bile juice क्या है इसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद पित्त रस यानी bile juice के सभी डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों, यदि आप Physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स किसी भी स्टेट के टीजीटी, पीजीटी, केवीएस, एनवीएस, एलटी का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड दोस्तों, सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज पे बनाए गए हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर, जानते हैं पित्त रस यानी bile juice क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे कि पित्त का स्त्राव यानी निर्माण कहाँ होता है। पित्त का स्त्राव यानी निर्माण होता है यकृत में यानी लीवर में, और जाकर के स्टोर यानी जमा कहाँ पे होता है? पित्ताशय में यानी कि गॉल ब्लेडर में। और यहाँ से पित्ताशय से यानी गॉल ब्लेडर से एक पित्ताशय नली निकलनी होती है जो जाकर के कहाँ पे जुड़ती है, मिलती है डोडिनम में, छोटी आंत के पहले भाग में। जैसा कि दोस्तों छोटी आंत के पहले भाग जो डोडिनम होता है वहां पे पित्ताशय नली और अग्नाशय नली दोनों जुड़ा होता है, जिससे वहां पे आमाशय से आए हुए भोजन जब छोटी आंत में आता है तो सबसे पहले डोडिनम में जब प्रवेश करता है आमाशय से भोजन, तो वहां में पित्ताशय नली से आए हुए पित्त रस से भोजन मिलता है और अग्नाशय नली से आए हुए एंजाइमों से भोजन मिलता है। तो इस प्रकार जब स्टोर होता है पित्ताशय में पित्तरस, तो वहां से पित्ताशय नली के द्वारा छोटी आंत के पहले भाग डोडिनम में प्रवेश करता है और भोजन में मिलता है और वसा का पाचन करता है पित्ता पित्तरस। ठीक है, किसका पाचन करता है? वसा का पाचन करता है। दोस्तों अब जानेंगे पित्तरस यानी bile juice के बारे में डिटेल में। जैसा कि दोस्तों पित्तरस यानी bile juice आधा से एक लीटर प्रतिदिन स्रावित होता है। जैसा कि दोस्तों पित्तरस क्षारीय होता है, इसका पीएच मान सात दशमलव आठ से आठ दशमलव छह होता है। जैसा कि पित्तरस यानी bile juice को दो भागों में बांटा गया है। इसमें क्या क्या पाया जाता है? लवण और अकार्बनिक पदार्थ। अकार्बनिक पदार्थ में सोडियम कार्बोनेट प्लस जल पाया जाता है। एंड लवण में पित्त लवण एंड पित्तवर्णक यानी बाइल पिगमेंट पाया जाता है।
पित्त लवण जो होता है वह भोजन में उपस्थित वसा तथा वसा में घुलनशील विटामिनों के ई डी के का पाचन डुओडेनम में करता है। यानी कि आमाशय से जब भोजन छोटी आंत में आता है तो सबसे पहले डुओडेनम में आता है। डुओडेनम में पित्ताशय नली जुड़ी होती है और वहां पे bile juice यानी कि पित्त रस से भोजन मिलता है और पित्त रस क्या करता है, भोजन में उपस्थित वसा यानी फैट का पाचन करता है और वसा में घुलनशील विटामिनों के ई डी के का पाचन करता है। कहाँ पे करता है? डुओडेनम में करता है, यानी ग्रहणी में करता है, उसको ग्रहणी भी बोलते हैं। और क्या करता है, यह वसा को जल में घुलनशील बना करके पाचन योग्य बनाता है। इस क्रिया को इमल्सीकरण कहते हैं। एंड और क्या करता है, आंत में उपस्थित एंजाइमों की क्रिया को तीव्र कर देता है अथवा आमाशय से आए भोजन को अम्लीय से क्षारीय बना देता है। ध्यान में रखिएगा, आमाशय में जो भोजन होता है वो अम्लीय होता है और इसी अम्लीय भोजन को यह क्षारीय बनाता है, क्योंकि पित्तरस क्या होता है, क्षारीय होता है। ठीक है। एंड दूसरा है लवण में पित्तवर्णक यानी बाइल पिगमेंट। पित्तवर्णक यानी बाइल पिगमेंट को दो भागों में बांटा गया है, बिलिरुबिन और बिलिवर्डिन। बिलिरुबिन जो होता है पित्त को पीला रंग देता है और बिलिवर्डिन जो होता है पित्त को हरा रंग देता है। दोनों के कारण पित्त रस का रंग, पित्त रस जो होता है हल्के पीले व हरे रंग का मिश्रण होता है, यानी हल्के पीले व हरे रंग का दिखाई देता है पित्त रस। ठीक है, ये तो हमने जाना दोस्तों कि पित्त रस क्या है और पित्त रस में कौन कौन से चीज होते हैं। पित्त लवण होता है, बिलिरुबिन, बिल, पित्तवर्णक होता है, बिलिरुबिन व बिलिवर्डिन होता है। ठीक है, अब जानेंगे दोस्तों ये बिलीरुबिन व बिलिवर्डिन कैसे अवशोषण होता है, का क्या कार्य करता है। जैसे कि दोस्तों बिलीरुबिन और बिलिवर्डिन जो है इसका पाचन नहीं होता है, यह भोजन के साथ मिलकर छोटी आंत में जाता है। ठीक है, डुओडेनम में आकर के भोजन के साथ मिल जाता है पित्तरस, उसमें बिलीरुबिन बिलिवर्डिन होता है, वह छोटी आंत में भोजन के साथ मिलकर के छोटी आंत में जाता है। और पाचक रसों व पोषक तत्वों का अवशोषण कहाँ पे होता है दोस्तों? छोटी आंत में होता है। और जिस समय पाचक रसों यानी पोषक तत्वों का अवशोषण छोटी आंत द्वारा होता है, उसी समय पाचक रसों के साथ बिलीरुबिन का भी अवशोषण हो जाता है।
और बिलीरुबिन का अवशोषण हो जाता है किसके सहारे? हिपैटिक पोर्टल वेन के रास्ते, ठीक है, छोटी आंत से लीवर में चला जाता है। और बिलीरुबिन, बिलीरुबिन का अवशोषण तो हो जाता है हिपैटिक पोर्टल वेन के रास्ते, छोटी आंत से लीवर में चला जाता है। और जो बिलीवर्डिन होता है वह छोड़ दिया जाता है, वो नहीं जाता है। फिर क्या होता है, फिर बिलीरुबिन जो है पाचक रसों यानी पोषक तत्वों के साथ धमनियों में प्रवाहित होने लगता है, रक्त में प्रभावित होने लगता है। और धमनियों में रक्त के साथ यह भी प्रवाहित होता है, कौन? बिलीरुबिन। और लीवर का ही काम होता है कि वह रुधिर को बिलीरुबिन से अलग कर देता है, ठीक है, रुधिर को बिलीरुबिन से अलग करने का काम लीवर करता है। एंड दोस्तों ध्यान देने वाली बात है कि कई बार ऐसा होता है कि जब वायरस के कारण लीवर संक्रमित हो जाता है अथवा जब कभी असामान्य तरीके से आरबीसी का विघटन होने लगता है तो बिलीरुबिन का निर्माण ज्यादा होने लगता है। जैसा कि दोस्तों बिलीरुबिन का निर्माण कैसे होता है? यकृत में होता है। तो कैसे होता है? जैसे कि दोस्तों आरबीसी का जन्म जो होता है बोन मैरो में होता है युवावस्था में, और भ्रूणावस्था में तो यकृत में ही होता है, जैसा कि आपने पढ़ा है पिछले वीडियो में। तो जब बिलीरुबिन का निर्माण, आरबीसी का निर्माण जो है वो बोन मैरो में होता है, और मरता कहाँ है आकर के, उसका मृत्यु कहाँ पे होता है? स्प्लीन और यकृत में होता है। तो यही जो आरबीसी का विघटन होता है, जो मरता है, उसी आरबीसी से बिलीरुबिन का निर्माण यकृत करता है। और कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज्यादा आरबीसी मर जाते हैं, बहुत ज्यादा आरबीसी का विघटन होने लगता है। उस परिस्थिति में क्या होता है, बिलीरुबिन का ज्यादा निर्माण होने लगता है, आवश्यकता से अधिक निर्माण होने लगता है। तो होता है कि जो लीवर की रक्त से बिलीरुबिन को अलग करने की क्षमता होती है वो नष्ट होने लगती है। आवश्यकता से अधिक बिलीरुबिन बनने लगा। जैसे कि दोस्तों आप ग्लास में पानी भरे हैं और उस भरे हुए ग्लास में भी पानी डालते जाएंगे तो वो बाहर ही आएगा। इस प्रकार ग्लास का क्षमता खत्म हो जाएगा उस पानी को अपने अंदर रखने के लिए। तो जो बहुत ज्यादा बिलीरुबिन का निर्माण होने लगता है बहुत ज्यादा आरबीसी के विघटन के कारण, तो लीवर की जो क्षमता होती है रक्त से बिलीरुबिन को अलग करने की, वो नष्ट हो जाती है, जिससे रक्त में बिलीरुबिन की मात्रा क्या होती है, बढ़ने लगती है। और इसके बढ़ने से आरबीसी की मात्रा जो है हीमोग्लोबिन कम होने लगता है, और इसी को पीलिया कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, पीलिया कहते हैं। रक्त में बिलीरुबिन की मात्रा जब बढ़ जाती है तो उसी को पीलिया कहते हैं, ठीक है। और पीलिया जो है वायरस के कारण होता है, यानी इसमें लीवर संक्रमित होता है पीलिया में, ध्यान में रखिएगा। कई बार पूछा गया सवाल है कि लीबिया में, पीलिया में क्या संक्रमित होता है, लीवर। और शरीर यानी रक्त में बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे शरीर पीला पड़ जाता है। जैसे कि आपको पता है कि बिलीरुबिन यानी कि जो पित्त रस होता है उसी में बिलीरुबिन बिलीवर्डिन होता है तो उसका रंग पीला होता है। और जब शरीर में या रक्त में बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ जाएगी तो हमारा शरीर पीला पड़ जाता है, क्योंकि बिलीरुबिन का रंग कैसा है, पीला है, इसी को पीलिया कहा जाता है। तो दोस्तों हमने पित्त रस क्या है, इसका कैसे निर्माण होता है और कैसे कार्य करता है और क्यों पीलिया हो जाता है, इसके बारे में जाना। आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, सभी डाउट आपके क्लियर हो, हो गए होंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए। दोस्तों जितने भी टॉपिक बचे हुए हैं सभी टॉपिक को क्लियर करूंगी स्टेप बाय स्टेप, बस बने रहिए आप मेरे चैनल पे। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।